दूसरा कोविट टीका कंड ड्रायरन आज देश भर में किया गया आयोजित 33 राजय और केंदर शाशिर प्रदेशों में 736 दिलों में बड़े पैमाने पर चलाया गया अभियान इसका उदेश्य टीका कंड के पूरुप की सभी तैयारियों की करना है समिक्षा क्रिशी कानून पर केंदर सरकार और अंदोलन कारी किसानों की बीच आठवे दौर की वारता आज नई दिली में जारी चार जनुरी को ही वारतों में कुछ मसलों पर बात ना बन पाने को लेकर सरकार ने आज की बैठक में कुछ समाधान निकलने की जताई है उम्मीद केंदी शिक्षामंत्री डॉक्टर अमेश पोख्रियार ने महात्मा गांधी अंतराष्ट्रिय हिंदी विश्विद्याले वर्धा के 24 में स्थापना दिवस और चौथे दिक्षान समारू को किया संबोधित केंदी सरकार ने वार्षिक योजने के थैत महाराष्ट्र में 5801 क्रोड रुपे की राजमार्ग परियोजनाओं को दी मंजूरी 2020-21 के दुरान राज्जे में 2500 किलोमीटर राजमार्ग निर्मान का रखा गया है लक्षिव क्रोणा काल में आयूश उत्पादों की मांग में हुई तीन गुणा बढ़ोतरी इस दोरान 100 देशों में आयूश की आरुवेदिक आउशधियों का उप्योग प्रतिरोधक शमता समवर्धक की रूप में किया गया और दुनिया भर में इसकी मांग धीरे धीरे पकड रही है जोर ओडिसा में आज से खुले गए दसमी और बार्मी के स्कूल राजसरकार के निर्देशों के अनुसार इस दोरान सक्त नियमों और सोशल डिस्टेंसिंग सहीत सभी आवश्य कोविड-19 सुरक्षा मानकों का रखा जाएगा ध्यान देश में कोविड संक्रमन से स्वस्थ होने वालों की दर बढ़कर हुई 96.39 प्रतिशत देश में अब तक 1.37.000 कोविड मरीज हो चुकी हैं स्वस्थ देश में क्रोना संक्रमितों की कुल संख्या एक क्रोड चार लाग के पार करीब 2.25.000 सक्रिये मामले और 1.50.570 लोगों की हो चुकी है मौत अमेरिका के राश्पती डोनाल्ड ट्रम्प ने समर्थ को द्वारा हिंसा करने और कैपिटल बिल्डिंग में प्रवेश करने की घटना के बाद एक ट्वीट वीडियो किया जारी जिसमें ट्रम्प ने सत्ता के सुचारू और विवस्थित रूप से सहस्तामत्रन पर दिया अपना 27 टेस्ट शता टेस्ट मैच के दूसरे दिन भारत की शांदार शुरुवात